नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव सर आप सभी का Gaurav ITI ClassesA में स्वागत करता हूं। आज का हमारा क्लास WCS का है, जो कि first year के लिए है। all trade, चाहे आप किसी भी ट्रेड से हो, आपके लिए उपयोगी होने वाला है। और हम इससे पहले क्वेश्चन कल कर रहे थे, जिसमें कि नवासी नंबर क्वेश्चन जाते जाते एकाएक कुछ ऐसा हुआ कि सारा सारा वीडियो कट हो गया। और आज जो है हम नवासी नंबर से आगे क्वेश्चन करेंगे। और एक क्वेश्चन जो था कल सेवेंटी एट नंबर का, इस क्वेश्चन में कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, लेकिन उसके बाद फिर खोजने के बाद और इसका आंसर देखने के बाद ऐसा लगा कि इसका हम निकाले क्वेश्चन क्या होना चाहिए। यहाँ पे लिखा हुआ था एक कार का भार बल 80 किलोग्राम का द्रव्यमान होता है, यानी कि ये क्वेश्चन ही गलत था। तो इसका क्वेश्चन यही सही होगा कि एक कार का भार बल कितना होगा, यानी कि भार बल जो होता है वो पूछ रहा है कितना होगा, यानी भार वाला जो कितना भार से उस भार है उसका कितना बल है वही पूछ रहा है, जिसका द्रव्यमान 800 किलोग्राम है। ठीक है, तो इसमें क्वेश्चन ये होगा इसका, जिसका द्रव्यमान 800 किलोग्राम है तो इसका बल क्या होगा। देखिए हमें F पूछ रहा है, M हमारा यानी कि मास यानी कि द्रव्यमान हमारा दिया गया है कितना 800 किलोग्राम, और G यानी कि गुरुत्वाकर्षण 9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दिया गया है। ठीक है, तो अब इसका हम निकालते हैं क्या आएगा इसका आंसर, तो इसको हम पेज पे बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर 78 का, इसमें हमारा F दिया गया है, F दिया गया नहीं है, F हमें निकालना कह रहा है, यानी कि F हमें फाइंड करना, यानी कि बल इसका निकालना है, जिसमें हमें दिया क्या गया है, हमें दिया गया है M, M यानी मास हमारा दिया गया है कितना, आठ सौ किलोग्राम पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, तो हमें देना दिया गया है हमारा द्रव्यमान, और गुरुत्वीय त्वरण, त्वरण यानी कि g का मान हमें दिया गया है nine point eight one metre per second. ठीक है, हमें इतना दिया गया है, हमें निकालना क्या है, F निकालना है यानी बल। तो F का फॉर्मूला क्या होता है, F equal to M A. ठीक है, अगर त्वरण होता तो ए, ए होता, अगर त्वरण के जगह पे हमें अगर सीधा त्वरण यानी कि धरती पे अगर त्वरण होता तो ए होता, लेकिन अगर गुरुत्वीय त्वरण हो यानी कि भार जो है किसी भी गाड़ी का भार है तो भार क्या नीचे की तरफ ही ना लगता है, तो भार नीचे की तरफ वहाँ पे गुरुत्वीय त्वरण यानी कि जी हो जाएगा, तो यानी F equal to M G. तो हमें एम और जी से निकालना है क्योंकि यहाँ पे जी इसका मान दिया गया है। तो अब निकाल लेते हैं, F equal to M के जगह पे कितना हो जाएगा 800 किलोग्राम और गुना जी कितना है nine point eight one metre per second. ठीक है, अब इसको गुणा करते हैं, यानी कि दशमलव के बाद दो अंक है और दशमलव के बाद दो अंक के बदले में यहाँ पे हम दो जीरो को काट सकते हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें सिंपली गुना करना है, नौ सौ इक्यासी को गुना करना है, यानी कि ये दशमलव हट जाएगा और नौ सौ इक्यासी को गुना करना है हमें आठ से। तो नौ सौ इक्यासी को आठ से गुना करने के बाद आता है सेवन एट फोर एट, यानी कि अठहत्तर सौ अड़तालीस इतना आता है इसको गुना करने के बाद, यानी कि नौ सौ इक्यासी को आठ से गुना करने के बाद अठहत्तर सौ अड़तालीस आता है। और इसका मात्रा लिख लेते हैं किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, ठीक है। किलोग्राम मीटर पर सेकेंड कितना, सेवन एट और फोर एट का। अगर किलोग्राम मीटर पर सेकेंड को हम दूसरा मात्रक में भी निकाल सकते हैं, तो यहाँ पे देखिए इसका जो आंसर दिया गया है सारा सारा न्यूटन में आंसर दिया गया है, तो हमें न्यूटन में निकालना पड़ेगा। तो हमें न्यूटन में निकालने के लिए सेवन एट फोर एट रहेगा और किलोमीटर पर सेकेंड को हम लिख सकते हैं न्यूटन, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि सेवन एट फोर एट न्यूटन। तो इसका ए जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। देख लेते हैं सेवन एट फोर एट न्यूटन, हाँ बिल्कुल ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब हम निकालेंगे अगला क्वेश्चन जो नवासी नंबर से करने वाले हैं। अब नवासी नंबर क्वेश्चन हम करने जा रहे हैं। तो देखिए नवासी नंबर क्वेश्चन कहता क्या है, एक अस्सी मीटर लंबी ट्रेन की गति क्या होगी, यानी कि यहाँ गति पूछ रहा है, जो 20 सेकेंड में एक सौ बीस मी-, एक सौ बीस मीटर होना चाहिए, 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म से गुजरती है। यानी कि हमें 80 मीटर ट्रेन की 80 मीटर लंबी ट्रेन की गति, यानी कि हमें ट्रेन की गति पूछ रहा है और हमें समय दिया गया है कितना, 20 सेकेंड, और 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को गुजरना है। तो इसका देखिए हम बनाते हैं, हम नया पेज लेते हैं एक बार। इसमें दिया गया है 80 मीटर लंबी ट्रेन की गति, हमें गति पूछ रहा है, तो गति का सूत्र क्या होता है, गति बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, ठीक है। गति बराबर होता है हमारा दूरी बटा समय, ये इसका सूत्र है। अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो याद कर लीजिए, लिख लीजिए नोट करके। तो हमें दिया क्या गया है, हमें दिया गया है टाइम, समय कितना दिया गया है, इसमें समय है 20 सेकेंड, यानी कि 20 सेकेंड हमारा समय दिया गया है। और हमें दूरी दिया गया कितना, प्लेटफॉर्म से गुजरती है, यानी कि 120 हमें दूरी दिया गया है। लेकिन यही दूरी नहीं होगा, दूरी होगा ट्रेन की जितनी लंबाई वो और जितना लंबाई दिया गया है दूरी, यानी कि रास्ता, उसको जोड़ने के बाद, यानी कि एक सौ बीस, एक सौ बीस प्लस अस्सी यानी दो सौ मीटर, यानी कि एस जो हमारा दूरी होगा वो एस नहीं डी डिस्टेंस जो होगा वो हो जाएगा हमारा 200 मीटर, ठीक है। अब 200 मीटर क्यों हुआ उसको हम बताते हैं। देखिए यहाँ एक प्लेटफॉर्म है, ये एक प्लेटफॉर्म है जो कि 120 मीटर का है, ठीक है, इतना समझ गए। और एक ट्रेन है जो कि कितना का है, 80 मीटर का। तो एक 80 मीटर का ये ट्रेन है, ठीक है, ये ट्रेन 80 मीटर का है। तो अगर 80 मीटर का ट्रेन यहाँ से चलना शुरू करेगा, ठीक है, यहाँ से अगर ये चलना शुरू करेगा, ये इसका इंजन है ट्रेन का, तो ये आते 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 इंजन अगर यहाँ पहुँच जाएगा, यानी कि इस पोजीशन पर अगर इंजन पहुँच गया, इस पोजीशन का ये 80 मीटर ट्रेन का, तो ये क्या हुआ, 120 मीटर का दूरी तय कर लिया। यानी कि इंजन अगर यहाँ से यहाँ तक पहुँच गया तो 120 मीटर का दूरी तय कर लिया, ठीक है। और 120 मीटर का दूरी तो तय कर लिया, लेकिन कह रहा है पूरा का पूरा ट्रेन गुजरना चाहिए। ट्रेन गुजरने के लिए ये पॉइंट यहाँ आना चाहिए, और ये पॉइंट अगर यहाँ आएगा इस तरह से, यानी पिछला हिस्सा जो है वो अगर अंतिम सिरा पर आएगा तो ये 80 जो है ये भी तो जुड़ जाएगा इसमें, यानी कि ये 120 तो तय करेगा। अगर इंजन इंजन पार कर गया, इंजन पार करने के बाद ट्रेन का सारा का सारा डब्बा भी तो पार करना चाहिए। अगर ये ट्रेन यहाँ आ जाएगा इसका इंजन, तो इसका सारा का सारा डब्बा पार करेगा। तो यहाँ से यहाँ तक का दूरी कितना है, 80, तो 80 प्लस 120 यानी दोनों मिला करके 200, इसलिए हम यहाँ पे लिखे कि इसका जो डिस्टेंस है वो 200 है। तो अब हमें निकालना क्या है, गति, गति यानी कि गति निकालना है। तो गति बराबर क्या, दूरी कितना है हमारा 200 बट्टा समय कितना दिया गया है 20, जीरो से जीरो काटे, दो से इसको काटे 10 हो गया, हमें मिला 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब देखते हैं इसका आंसर। तो यहाँ पे कहीं भी 10 मीटर पर सेकेंड नहीं दिया गया है, बल्कि यहाँ पे दिया गया है किलोमीटर प्रति घंटा में। तो हमें किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना है, यानी कि मीटर पर सेकेंड को। तो इसके लिए होता है 10, यहाँ पे दस किलो, दस मीटर प्रति सेकेंड है, इसको अगर किलोमीटर में बदलना है तो गुना करना है हमें कितने से, अट्ठारह बट्टा पाँच से, ठीक है। इसको हम अठारह बट्टे पाँच से गुना करेंगे तो हमें निकल जाएगा। तो अठारह बट्टे पाँच से गुना करेंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, दो को अठारह से गुना करेंगे कितना होगा, छत्तीस किलोमीटर पर आवर, ठीक है। ये इसका राइट आंसर छत्तीस kilometre per hour option number D में दिख रहा है, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन अब ये अठारह बट्टे पाँच से हम क्यों गुना किए ये आप लोग को बताते हैं। उससे पहले ये बताते हैं, अगर हमें देखिए हमें मीटर से किलोमीटर में जाना था, यानी छोटा मात्रक मीटर है और किलोमीटर बड़ा मात्रक है, तो छोटा मात्रक से जब भी हमें बड़ा मात्रक में जाना हो तो ऊपर में यानी कि गुना करना पड़ता है हमें अठारह बट्टा पाँच से, और एक जगह गुना करना पड़ता है हमें पाँच बटे अठारह से, पाँच बटे अठारह से, कहाँ अठारह बटे पाँच और कहाँ पाँच बटे अठारह करें। तो उसके लिए देखिए, अगर मीटर से किलोमीटर में जाना हो, यानी कि छोटा मात्रक से बड़ा मात्रक में जाना हो, तो बड़ा वाला अंक ऊपर में रहेगा, इतना समझ गए, अठारह बटे पाँच। और अगर हमें बड़ा मात्रक से छोटा मात्रक में जाना हो, यानी कि किलोमीटर से हमें मीटर में जाना हो, यानी उल्टा होना हो, तो छोटा वाला मात्रक रहेगा ऊपर। अब लेकिन ये अठारह बटे पाँच का झंझट क्या है उसको हम अभी तुरंत क्लियर करते हैं। देखिए यहाँ पे दिया गया है मीटर पर सेकेंड, ठीक है, और यहाँ पे मीटर के बदले में हो गया किलोमीटर और के एम, और पर सेकेंड के बदले में हो गया यहाँ पे आवर यानी कि घंटा। तो अब क्यों ऐसा हुआ इसके लिए देखिए, मीटर यानी कि एक किलोमीटर एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर, ये तो सब जानते हैं, इसलिए एक हज़ार मीटर और एक मीटर बराबर एक बट्टा एक हज़ार किलोमीटर, इतना भी सब आदमी जानते हैं। तो ये आपका हो गया एक मीटर का, यानी कि मीटर की जगह पे एक मीटर यानी कि एक बट्टा दस हज़ार, एक बट्टा एक हज़ार, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है क्या, घंटा वाला फॉर्मूला। यहाँ पे घंटा, सेकेंड की जगह पे घंटा। तो घंटा में क्या होता है कि एक घंटा बराबर साठ मिनट, ठीक है, एक घंटा बराबर साठ मिनट और एक मिनट बराबर साठ सेकेंड। तो अगर हमें मिनट, घंटा और सेकेंड में अगर देखना है, हमें अगर सबको यानी कि एक घंटा को अगर हम सेकेंड में बदले तो एक घंटा बराबर हो जाता है साठ गुना साठ यानी कि छः छः के छत्तीस और डबल जीरो, छत्तीस सौ सेकेंड, छत्तीस सौ सेकेंड हो जाता है हमारा एक घंटा में। तो अगर एक घंटा में छत्तीस सौ सेकेंड होता है तो एक सेकेंड बराबर बराबर कितना हो जाएगा, एक बट्टा छत्तीस सौ। इतना तो समझ गए। अब यहाँ देखिए, अब आपको समझ में आएगा। यहाँ देखिए, यहाँ क्या है, किलोमीटर पर सेकेंड यानी कि मीटर का बट्टे में सेकेंड है। अब हमें करना क्या है, किलोमीटर के बट्टे में घंटा देना है, यानी कि बदलना जो है मीटर के बट्टे में सेकेंड है, अब उसको बदलना है किलोमीटर के बट्टा में घंटा दे करके। तो देखिए, तो किलोमीटर मतलब कि एक मीटर बराबर कितना निकला था हमारा, एक बट्टा एक हज़ार, तो एक बट्टा एक हज़ार। अब उसके बट्टे में हमें क्या देना है, घंटा, घंटा यानी कि एक बट्टा छत्तीस सौ, दिख रहा है। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, किसी वस्तु के त्वरण की इकाई क्या है। यानी कि दो चार क्वेश्चन ऐसा है यानी जिसमें कि इकाई एक सूत्र ही पूछ दिया गया है, यानी, यानी कि WCS का क्वेश्चन काफ़ी हल्का होता है। आप लोग अगर सूत्र भी याद कर लेते हैं, यानी कि पाँच छः से लगभग दस क्वेश्चन तक तो सूत्र ही पूछ देता था इससे पहले बार में, लेकिन अब तो WCS का कम हो गया है, छः ही क्वेश्चन पूछेगा WCS का, और ड्राइंग का भी छः ही क्वेश्चन पूछेगा। तो पता चले कि सिर्फ सूत्र ही पूछ दे तो और अच्छा रहेगा, अगर नहीं तो हो सकता है दो क्वेश्चन मैथ से पूछ दे, दो क्वेश्चन न्यूमेरिकल पूछ दे physics से, और दो क्वेश्चन सूत्र पूछ दे। तो सूत्र याद रख लीजिए, जैसे कि ये क्वेश्चन था त्वरण के लिए सूत्र क्या होता है, यानी कि वेग में परिवर्तन बटा समय। उसके बाद यही क्वेश्चन कर रहा है कि किसी वस्तु के लिए त्वरण की इकाई क्या होती है, तो यानी कि त्वरण की इकाई क्या होती है यही पूछ रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए में देखिए मीटर पर सेकेंड, ऑप्शन बी में है metre per second square, option C में है मीटर पर मिनट, लेकिन मीटर पर मिनट तो कभी नहीं होगा, मीटर पर मिनट स्क्वायर तो ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर ए और बी में देखिए क्या होगा, लगाइए पता आप लोग को क्या लगता है। देखिए इसका जो राइट आंसर होता है त्वरण का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। और सब जो जैसे दूरी का मात्रक हुआ, वेग का यानी कि चाल का मात्रक जो होता था, चाल का मात्रक वो क्या मीटर पर सेकेंड होता था, लेकिन <clears throat> त्वरण का मात्रक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। अब ये कैसे होता है हम एक बार इसको पेज पे निकाल के दिखा देते हैं। क्वेश्चन नंबर कितना है, 91।
इक्यानवे में कह रहा है त्वरण का इकाई क्या होता है। तो देखिए त्वरण बराबर होता है वेग परिवर्तन बटा समय, वेग में परिवर्तन बटा समय। और वेग परिवर्तन का सूत्र क्या होता है, मीटर पर सेकेंड और बटा समय, समय का सेकेंड। तो हम इस तरह से अगर मीटर पर सेकेंड और ऊपर में भी नीचे में भी समय का सेकेंड होता है, इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, यानी कि मीटर बटा सेकेंड और फिर बटा में ये सेकेंड है, सेकेंड बटा वन, इतना तो हम लिख सकते हैं, यानी कि मीटर पर सेकेंड यानी मीटर बटा सेकेंड और उसके नीचे में सेकेंड और सेकेंड के नीचे में एक हम लिख सकते हैं। या फिर इसको इसे अगर उल्टा दें तो मीटर बटा सेकेंड गुनी एक ऊपर चला जाएगा, एक बटा सेकेंड, तो इसको गुना करने के बाद आ जाएगा मीटर बटा में सेकेंड का स्क्वायर। तो यही होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इसका राइट आंसर हो जाएगा त्वरण का इकाई, यानी कि ये वाला इक्यानवे नंबर का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। बिरानवे नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक कार का त्वरण क्या होगा यदि कार की गति एक मिनट में 25 किलोमीटर यानी कि किमी दिया है प्रति घंटे से बढ़कर 40 किलोमीटर प्रति घंटे हो जाता है। यानी कि इसमें तो घंटा में क्वेश्चन पूछ रहा है और आंसर देना है क्या, मिनट पर सेकेंड में, तो इसमें भी बदलना पड़ेगा, यानी कि घंटा से मिनट में बदलना पड़ेगा, यानी कि इसमें क्या उल्टा करना पड़ेगा, घंटा से मिनट में, यानी बड़ा इकाई से छोटा इकाई में, तो ऊपर पाँच बटे अठारह सौ गुना करना पड़ेगा, ये याद रखिए, ठीक है। और पहले इसको निकाल लेते हैं, यानी कि त्वरण पूछ रहा है, यानी ए पूछ रहा है हमारा। एक सेकेंड हम नया पेज लेते हैं। हमें पूछ क्या रहा है, हमें पूछ रहा है ए बराबर व्हाट, यानी कि ए क्या होगा। यहाँ पे दिया गया है त्वरण, यहाँ हमें दिया पूछ रहा है त्वरण, त्वरण पूछ रहा है और दिया गया है यदि कार की गति एक मिनट में 25 किलोमीटर से 40 किलोमीटर हो जाता है, यानी कि 25 किलोमीटर से 40 किलोमीटर यानी बढ़ रहा है, तो परिवर्तन दिखा रहा है, वेग में परिवर्तन, और बढ़कर 40 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाता है। समय हमें दिया गया है एक मिनट, यानी कि हमें क्या त्वरण निकालना है, एक मिनट का समय दिया गया है और गति में परिवर्तन दिया गया है। और त्वरण बराबर क्या होता है, त्वरण त्वरण होता है वेग में परिवर्तन बटा समय। तो देखिए हमारा टी दिया गया है, समय दिया गया है कितना, एक मिनट। अब इसको हमें सेकेंड में बदलना है तो हमें हो जाएगा साठ सेकेंड। इसको तो हम चेंज कर लिए, ठीक है। हमें समय दिया गया है साठ सेकेंड, ए पूछ रहा है और हमें वेग में परिवर्तन निकालना है। तो वेग में परिवर्तन देखिए पच्चीस से बढ़ करके कितना हो गया, चालीस हो गया। तो पच्चीस और चालीस के बीच में कितना गैप है, पंद्रह किलोमीटर का, यानी कि वेग में परिवर्तन हमारा कितना है, पंद्रह किलोमीटर। लेकिन हमें क्या बदलना है, इसको बदलना है कितना में, हमें बदलना है मी, मीटर पर सेकेंड में, ठीक है। तो मीटर पर सेकेंड में बदलने के लिए बड़ा अंक से छोटा में जाना है, यानी छोटा वाला अंक ऊपर बड़ा वाला अंक नीचे। इस तरह से हम गुना कर सकते हैं। इसको गुना करेंगे तो काटेंगे पाँच से, तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच से नहीं तीन से कटेगा, तीन पचे पंद्रह और तीन छः अठारह। अब तो नहीं कटेगा, नहीं कटेगा। ऊपर ऊपर गुना कर लीजिए, पचे पच्चीस बट्टा छः, ठीक है। पच्चीस बटा छः हमारा आ गया क्या, मीटर पर सेकेंड, मीटर पर सेकेंड, और यहाँ पे आ गया साठ सेकेंड। अब हमें निकल जाएगा आंसर। ए बराबर क्या होता है, वेग में परिवर्तन। तो वेग में परिवर्तन कितना हो रहा है, पच्चीस बटा छः बटा समय कितना दिया गया है, साठ सेकेंड, बटा साठ बटा ए कितना दे सकते हैं। अब इसको हम उल्टा करके भी लिख सकते हैं, ए इक्वल टू पच्चीस बटा छः गुनी एक बटा साठ, ठीक है। इस तरह से हम लिख सकते हैं। अब इसको काटिए, काटने के बाद पच्चे पच्चीस बारह पंचे साठ, ये कट गया। पाँच से बारह पंचे साठ और पच्चे पच्चीस और कटेगा और नहीं कटेगा तो हो जाएगा पाँच बटा बारह छः के बहत्तर। अब पाँच में आप लोग बारह, पाँच में भागा दीजिए बहत्तर से, ठीक है। पाँच में भागा देना है बहत्तर से, इस तरह से दे सकते हैं। बहत्तर भागा देना कितना में, पाँच में, तो हमें डायरेक्ट लगेगा नहीं, एक जीरो लगा के हम यहाँ पे जीरो दे सकते हैं, ठीक है। और यहाँ आ जाएगा पाँच, अब लगा देते हैं एक दशमलव और यहाँ आ जाएगा एक जीरो, तो भी हमें बहत्तर से कम ही है, एक जीरो और, और लगा दें तो यहाँ पे एक जीरो और आ जाएगा और ये लगभग पाँच सौ हो जाएगा। तो फिर बहत्तर से गुना करना पड़ेगा, बहत्तर पंचे सात पैंतीस तीन सौ पचास, इसका छः से लगेगा तो छः से लगेगा कितना होगा, छः दूनी बारह के दो हासिल एक सच्छा बयालीस एक तैंतालीस, ठीक है, चार सौ बत्तीस। अब इसको घटाइए, दस में से आठ इतना बच गया, नौ, नौ में से छः, हाँ अड़सठ बचा। अब फिर अड़सठ में नहीं लगेगा, एक जीरो हम बैठा देते हैं क्योंकि यहाँ पे दशमलव पहले से लगा हुआ ही है। अब हो गया छः सौ अस्सी, छः सौ अस्सी, हाँ इसको नौ से गुना करिएगा बहत्तर को तो ये हो जाएगा छः सौ अड़तालीस, छः सौ अड़तालीस ये हो जाएगा। अब इसको घटाइए, घटाइएगा तो दस, दस में से आठ दो, यहाँ पे जाए सात, सात में से तीन, यानी बत्तीस आ जाएगा। तो ऊपर भी एक बत्तीस आ गया, यानी कि दो अंक तक हम ले लिए, zero point zero six nine. देखते हैं आंसर में है, एक second, answer zero point zero six nine, zero point zero six nine metre per second square, हाँ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इसमें क्या है जीरो, हाँ ये है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरानवे की तरफ। तिरानवे करा पचास किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से चलने वाली कार को पैंतालीस सेकेंड में विश्राम में लाया जाता है तो उसे, तो उसका मंदन क्या होगा? यानी कि मंदन कहता है, त्वरण कहता है अगर कोई वस्तु स्पीड पकड़ता है, यानी कि स्पीड में भागना शुरू होता है तो वो होता है, अगर कोई वस्तु स्पीड पकड़ता है यानी कि शुरू से यानी विराम से स्पीड में चलना शुरू हो जाता है और स्पीड बढ़ता जाता है तो वो हमारा क्या कहलाता है, वो हमारा कहलाता है त्वरण, ठीक है। अगर कोई वस्तु स्पीड से स्लो होता जाता है यानी कि मंद होता जाता है उसे कहते हैं मंदन। लेकिन सूत्र दोनों में एक ही लगता है, यानी त्वरण हो या फिर मंदन हो, सूत्र त्वरण वाला ही लगेगा। त्वरण मतलब बढ़ते जाना यानी कि स्पीड होते जाना, और मंदन मतलब घटते जाना। तो यहाँ पे पूछ रहा है मंदन पूछ रहा है, तो इसमें क्या है पचास किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से चलने वाली कार पैंतालीस सेकेंड में, हमें टाइम दिया गया है कितना, हमें क्वेश्चन नंबर कितना है नाइन्टी थ्री, इसमें हमारा टी दिया गया है कितना, टी है पैंतालीस सेकेंड, ठीक है। पैंतालीस सेकेंड में विश्राम में लाया जाता है तो उसका मंदन क्या होता है, यानी कि शुरुआत हमारा कितना है पचास किलोमीटर में था और जीरो पर लाया गया पैंतालीस सेकेंड में, तो इसका मंदन पूछ रहा है। तो इसमें देखिए टी हमारा दिया गया पैंतालीस सेकेंड, यू यानी कि प्रारंभिक वेग हमारा कितना है पचास, यानी पचास से कम हुआ है ना, पचास किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और भी यानी कि अंतिम वेग हो जाएगा जीरो, क्योंकि लास्ट में समाप्त हो जाएगा, यानी कि बिल्कुल विश्राम में आ जाएगा तो जीरो में आ जाएगा। और शुरू हम कितना पे देखिए पचास किलोमीटर से मंद करना शुरू किए तो पचास किलोमीटर और फिर अंतिम वेग जीरो, और टी दिया गया है पैंतालीस सेकेंड, ठीक है। और हमें निकालना क्या है, हमें त्वरण यानी कि मंदन या कहो या त्वरण कहे, बात एक ही होता है, हमें निकालना है ए, ए निकालना है। तो अब क्या सूत्र लगेगा, तो इसके लिए कुछ सूत्र होता है, यानी कि तीन प्रकार का सूत्र, न्यूटन, न्यूटन का जो है गति का सूत्र तीन प्रकार से होता है। हम तीनों सूत्र लिख देते हैं और फिर जो सूत्र इस पे सेट करेगा उसके हिसाब से हम फिर बना लेंगे। तो हमारा पहला सूत्र होता है, यहाँ से लिख देते हैं, आप लोग नोट कर लीजिएगा, इसका बिल्कुल महत्वपूर्ण है, V equal to U plus A T, V बराबर यू प्लस ए टी। उसके बाद दूसरा सूत्र होता है एस बराबर U T, U T plus half A T square, इतना हो जाता है यू एस बराबर U T plus half A T square. उसके बाद सूत्र होता है वी स्क्वायर, वी स्क्वायर बराबर होता है U square plus two A S, जहाँ पे भी क्या है हमारा, भी हमारा अंतिम वेग, भी हमारा अंतिम वेग है, यू क्या है हमारा, यू है प्रारंभिक वेग, और भी है, यू है, ए क्या है हमारा, ए है त्वरण। उसके बाद क्या है, टी है, टी क्या है हमारा, समय है। तो भी यू ए टी। अब इतना चीज़ आप लोग पहले इसको नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिए। अब देखिए इसमें सूत्र क्या लगता है, यहाँ पे T U V A, T U V, T भी है, यू भी है, वी भी है, ए भी है। यहाँ पे टी यू वी ए यानी कि ऊपर वाला सूत्र ही यहाँ पे लग जाएगा, v बराबर U T plus A T, sorry v बराबर यू प्लस ए टी। तो हम v बराबर यू प्लस ए टी वाला सूत्र लगा करके इसका हम आंसर फाइंड कर सकते हैं। तो अब इसको लगाते हैं, v बराबर यू प्लस ए टी। तो v हमारा कितना है, जीरो बराबर यू कितना है, पचास किलोमीटर। तो हम इसको पहले बदल लेते हैं, पचास किलोमीटर कितने में, हम्म, किलोमीटर को बदल लेते हैं मीटर पर सेकेंड में। तो इसके लिए हमें क्या, बड़ा मात्रक से छोटा मात्रक में जाना है, तो पचास गुना छोटा मात्रक ऊपर में और बड़ा मात-, बड़ा नीचे में। अब इसको आप काटिए, नौ पच्चीस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस बट्टा नौ, यानी कि अब हमारा जो आ, क्या यू है वो बदल गया हमें कितना में, मी-, मीटर पर सेकेंड में, ठीक है। तो हमें भी यू प्लस ए क्या है, ये हमें निकालना है, ये निकालना है, और गुना टी, टी कितना है हमारा पैंतालीस सेकेंड, पैंतालीस सेकेंड, इतना तो हो गया। अब इसको हम सबको इस साइड ले आते हैं, यानी कि पूरा का पूरा जितना भी हमारा दायां साइड साइड है उसको हम बायां साइड ले आते हैं, यानी कि एक सौ पच्चीस बट्टा नौ प्लस ए इंटू पैंतालीस सेकेंड बराबर जीरो। हमें कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ा। अब देखिए, अब जो है हम ए और पैंतालीस को इस साइड रख लेते हैं, बाकी को इस साइड भेज देते हैं, यानी कि पैंतालीस को और ए से गुना करेंगे तो हो जाएगा पैंतालीस ए, सेकेंड को अभी हम छोड़ देते हैं, पैंतालीस ए, और ये जो है इस साइड प्लस में है, इस साइड माइनस में आ जाएगा, माइनस एक सौ पच्चीस बट्टा नाइन। और माइनस में कब आता है, जब मंदन होता है, मंदन मतलब स्पीड घट जाना, स्पीड लो होना, तो लो होना मतलब स्पीड का माइनस में जाना, ठीक है। तो ये माइनस में आएगा तो इस मतलब समझ जाइए ये मंदन हो रहा है, ठीक है। पैंतालीस ए बराबर इतना बटा इतना। अब हमें ए का मान निकालना है, ठीक है। तो यहाँ क्या है, ये इसमें गुना में है, इस साइड आके भगा में हो जाएगा, तो ए बराबर हो जाएगा माइनस एक सौ पच्चीस बट्टा नौ, और इसको अगर इस साइड ऐसे कर सकते हैं तो हम गुना में यहाँ पे लाने एक बार हम ना ला के दिखाते, ठीक है। यहाँ पे पैंतालीस हो जाएगा, इतना तो हो जाएगा, बटे में हम एक दे सकते हैं, ठीक है, इतना तो सब में जानते हैं। और अभी तक में जितना किए हैं उसमें क्या एक सौ पच्चीस बट्टा नौ यानी कि ये माइनस में रहेगा, और इसको गुना करते हैं तो क्या उल्टा हो जाता है, यानी एक बट्टा पैंतालीस, ठीक है। अब इतना हो गया। अब इसको काटिए, इसको काटेंगे नौ से, पाँच से काटेंगे नौ पचे पैंतालीस, और इसको पाँच से काटेंगे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, और नहीं कटेगा। अब देखते हैं पच्चीस को एक से गुना करेंगे पच्चीस बट्टा नौ नमा इक्यासी, इतना दिख रहा है आप लोग को? हाँ सही दिख रहा है। तो पच्चीस बट्टा इक्यासी, अब पच्चीस को इक्यासी से अगर भागा दें तो हम भागा दे के दिखाते हैं यहाँ पे, इक्यासी से भागा देना कितना में, अगर कोई वस्तु स्पीड पकड़ता है यानी कि शुरू से यानी विराम से स्पीड में चलना शुरू हो जाता है और स्पीड बढ़ता जाता है तो वो हमारा क्या कहलाता है, वो हमारा कहलाता है त्वरण, ठीक है। अगर कोई वस्तु स्पीड से स्लो होता जाता है यानी कि मंद होता जाता है उसे कहते हैं मंदन। लेकिन सूत्र दोनों में एक ही लगता है, यानी त्वरण हो या फिर मंदन हो, सूत्र त्वरण वाला ही लगेगा। त्वरण मतलब बढ़ते जाना यानी कि स्पीड होते जाना, और मंदन मतलब घटते जाना। तो यहाँ पूछ रहा है मंदन पूछ रहा है, तो इसमें क्या है, 50 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से चलने वाली कार 45 सेकेंड में, हमें टाइम दिया गया है कितना, हमें क्वेश्चन नंबर कितना है 93, इसमें हमारा टी दिया गया है कितना, टी है 45 सेकेंड, ठीक है। 45 सेकेंड में विश्राम में लाया जाता है तो उसका मंदन क्या होता है, यानी कि शुरुआत हमारा कितना है 50 किलोमीटर में था और जीरो पर लाया गया 45 सेकेंड में, तो इसका मंदन पूछ रहा है। तो इसमें देखिए टी हमारा दिया गया 45 सेकेंड, यू यानी कि प्रारंभिक वेग हमारा कितना है 50, यानी 50 से कम हुआ है ना, 50 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और भी यानी कि अंतिम वेग हो जाएगा जीरो, क्योंकि लास्ट में समाप्त हो जाएगा, यानी कि बिल्कुल विश्राम में आ जाएगा तो जीरो में आ जाएगा। और शुरू हम कितना पे देखिए 50 किलोमीटर से मंद करना शुरू किए तो 50 किलोमीटर और फिर अंतिम वेग जीरो, और टी दिया गया है 45 सेकेंड, ठीक है। और हमें निकालना क्या है, हमें त्वरण यानी कि मंदन या कहो या त्वरण कहे, बात एक ही होता है, हमें निकालना है ए, ए निकालना है। तो अब क्या सूत्र लगेगा, तो इसके लिए कुछ सूत्र होता है, यानी कि तीन प्रकार का सूत्र, न्यूटन, न्यूटन का जो है गति का सूत्र तीन प्रकार से होता है। हम तीनों सूत्र लिख देते हैं और फिर जो सूत्र इस पर सेट करेगा उसके हिसाब से हम फिर बना लेंगे। तो हमारा पहला सूत्र होता है, यहाँ से लिख देते हैं, आप लोग नोट कर लीजिएगा, इसका बिल्कुल महत्वपूर्ण है, V equal to U plus A T, V बराबर यू प्लस ए टी। उसके बाद दूसरा सूत्र होता है एस बराबर U T, U T plus half A T square, इतना हो जाता है यू एस बराबर U T plus half A T square. उसके बाद सूत्र होता है वी स्क्वायर, वी स्क्वायर बराबर होता है U square plus two A S, जहाँ पे भी क्या है हमारा, भी हमारा अंतिम वेग, भी हमारा अंतिम वेग है, यू क्या है हमारा, यू है प्रारंभिक वेग, और भी है, यू है, ए क्या है हमारा, ए है त्वरण। उसके बाद क्या है, टी है, टी क्या है हमारा, समय है। तो वी यू ए टी। अब इतना चीज़ आप लोग पहले इसको नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिए। अब देखिए इसमें सूत्र क्या लगता है, यहाँ पे T U V A, T U V, T भी है, यू भी है, वी भी है, ए भी है। यहाँ पे टी यू वी ए यानी कि ऊपर वाला सूत्र ही यहाँ पे लग जाएगा, वी बराबर U T plus A T, sorry V बराबर यू प्लस ए टी। तो हम वी बराबर यू प्लस ए टी वाला सूत्र लगा करके इसका हम आंसर फाइंड कर सकते हैं। तो अब इसको लगाते हैं, v बराबर यू प्लस ए टी। तो v हमारा कितना है, जीरो बराबर यू कितना है, पचास किलोमीटर। तो हम इसको पहले बदल लेते हैं, पचास किलोमीटर कितने में, हम्म, किलोमीटर को बदल लेते हैं मीटर पर सेकेंड में। तो इसके लिए हमें क्या, बड़ा मात्रक से छोटा मात्रक में जाना है, तो पचास गुना छोटा मात्रक ऊपर में और बड़ा मात-, बड़ा नीचे में। अब इसको आप काटिए, नौ पच्चीस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस बट्टा नौ, यानी कि अब हमारा जो आ, क्या यू है वो बदल गया हमें कितना में, मी-, मीटर पर सेकेंड में, ठीक है। तो हमें वी यू प्लस ए क्या है, ये हमें निकालना है, ये निकालना है, और गुना टी, टी कितना है हमारा पैंतालीस सेकेंड, पैंतालीस सेकेंड, इतना तो हो गया। अब इसको हम सबको इस साइड ले आते हैं, यानी कि पूरा का पूरा जितना भी हमारा दायां साइड साइड है उसको हम बायां साइड ले आते हैं, यानी कि एक सौ पच्चीस बट्टा नौ प्लस ए इंटू पैंतालीस सेकेंड बराबर जीरो। हमें कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ा। अब देखिए, अब जो है हम ए और पैंतालीस को इस साइड रख लेते हैं, बाकी को इस साइड भेज देते हैं, यानी कि पैंतालीस को और ए से गुना करेंगे तो हो जाएगा पैंतालीस ए, सेकेंड को अभी हम छोड़ देते हैं पैंतालीस ए, और ये जो है इस साइड प्लस में है, इस साइड माइनस में आ जाएगा, माइनस एक सौ पच्चीस बट्टा नाइन। और माइनस में कब आता है, जब मंदन होता है, मंदन मतलब स्पीड घट जाना, स्पीड लो होना, तो लो होना मतलब स्पीड का माइनस में जाना, ठीक है। तो ये माइनस में आएगा तो इस मतलब समझ जाइए ये मंदन हो रहा है, ठीक है। पैंतालीस ए बराबर इतना बटा इतना। अब हमें ए का मान निकालना है, ठीक है। तो यहाँ क्या है, ये इसमें गुना में है, इस साइड आके भागा में हो जाएगा, तो ए बराबर हो जाएगा माइनस एक सौ पच्चीस बट्टा नौ, और इसको अगर इस साइड ऐसे कर सकते हैं तो हम गुना में यहाँ पे लाने एक बार हम ना ला के दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पे पैंतालीस हो जाएगा, इतना तो हो जाएगा, बटे में हम एक दे सकते हैं, ठीक है, इतना तो सब में जानते हैं। और अभी तक मैं जितना किए हैं उसमें क्या एक सौ पच्चीस बट्टा नौ यानी कि ये माइनस में रहेगा, और इसको गुना करते हैं तो क्या उल्टा हो जाता है, यानी एक बट्टा पैंतालीस, ठीक है। अब इतना हो गया। अब इसको काटिए, इसको काटेंगे नौ से, पाँच से काटेंगे नौ पचे पैंतालीस, और इसको पाँच से काटेंगे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, और नहीं कटेगा। अब देखते हैं पच्चीस को एक से गुना करेंगे पच्चीस बट्टा नौ नमा इक्यासी, इतना दिख रहा है आप लोग को? हाँ सही दिख रहा है। तो पच्चीस बट्टा इक्यासी, अब पच्चीस को इक्यासी से अगर भागा दें तो हम भागा दे के दिखाते हैं यहाँ पे, इक्यासी से भागा देना कितना में, पच्चीस में जीरो से लगाइए जीरो, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। इसके बाद एक पॉइंट लगाइए जीरो, दो सौ पचास हो गया, दो सौ पचास आठ तिया चौबीस, दो सौ चालीस, हाँ तीन से लगाइए, एक तिया तीन और आठ तिया चौबीस, यानी कि दो सौ तैंतालीस, यहाँ आ जाएगा सात और कुछ नहीं, एक अंक एक जीरो लगा सकते हैं, उसके बाद भी नहीं पूरा है, एक जीरो और लगा देते हैं, तो एक जीरो और सात सौ हो गया। अब इसमें लगाना है जीरो पॉइंट जीरो तीन, इसका आंसर देखते हैं इतना में है, कितना नंबर क्वेश्चन नंबर है नाइन्टी थ्री, नाइन्टी थ्री में जीरो।